जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ मंगलवार के दिन, मंगलवार वाले दिन आप लोगों को 12 बजे ये एक लाइन बोलनी है जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। और एक छोटा सा उपाय भी है, यदि आप लोगों के ऊपर उधारी कर्जा चढ़ा हुआ है तो आपका जो उधारी कर्जा है वो मिनटों में उतर जाएगा। यदि आप चाहते हैं अपने कर्जे को उतारना तो आप लोग इस कार्य को ज़रूर करें जो माता काली का कार्य है। माता काली ने हर एक बंदों का उधारी कर्जा उतारा है, तो आप भी अगर चाहते हैं उतरवाना अपना कर्जा, जितना भी आपके सर पे कर्जा चढ़ा हुआ है, हमेशा के लिए मुक्त होना चाहते हैं कर्जे से, तो इस कार्य को ज़रूर करें। मंगलवार के दिन आपको बस एक लाइन बोलनी है, यानी कि मैं आपको एक मंत्र देने वाली हूँ, ठीक है। और इस मंत्र का जाप आपको मंगलवार के दिन और 12 बजे करना है, यानी कि रात को जब आप सोएंगे तो सोने से पहले आपको 12 बजे करेक्ट इस मंत्र का जाप करना है, फिर सोना है। तो आप इस मंत्र का जाप करेंगे, कितनी बार करेंगे? या तो आप इस मंत्र को 3 बार बोल दो या फिर 5 बार बोल दो, ठीक है। 3 या 5 बार बोल दो आप इस मंत्र को, ये उसमें ही कार्य कर देता है, ये ऐसा मंत्र है। अब आप लोगों को करना क्या है, अगर आप लोगों के ऊपर कर्जा चढ़ा हुआ है, काफ़ी ज़्यादा घर में परेशानी है, दिक्कत है, और उसके साथ साथ आपका खुद का अपना घर नहीं है, आप किराए के घर पे रहते हैं या फिर आपका अपना घर है तो आपका अपना घर बन नहीं रहा, तो जितनी भी दिक्कत है वो सब इसी से रिलेटेड है जो मैं आपको उपाय बता रही हूँ, जो मंत्र बता रही हूँ, जो आपको करना है। यदि आप इसे करेंगे तो आपका उधारी जो कर्जा है वो हमेशा के लिए मिनटों में उतर जाएगा, ठीक है। और उसके साथ साथ आपका घर अगर नहीं बन रहा तो आपका घर भी बनेगा, और अगर आप अपना खुद का घर लेना चाहते हैं तो आपका खुद का घर भी हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। पर बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जैसे कि दोस्तों, मेरे पास भी काफ़ी ज़्यादा कमेंट आती है लोगों की, मुझे बोलते हैं कि हमारे ऊपर बहुत कर्जा हो रहा है, हमें कोई ऐसा नंबर लेकर दो माता से जो नंबर हम लगाए जिससे हमारा कर्जा उतर जाए। उसके लिए मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है, फ़िलहाल हम उसकी बात नहीं करेंगे। यहाँ पर हम आपको मंगलवार के दिन आपको 12 बजे रात को एक लाइन बोलनी है, वो भी इस मंत्र की, या तो एक लाइन बोलो या 3 लाइन बोलो या 5 लाइन बोलो, जितनी आपसे हो सके इतनी बोल दो। सिर्फ मिनटों में ही आपका कर्जा उतर जाएगा। अगर उधारी कर्जा आपने किसी से ले रखा है, बहुत ज़्यादा कर्जा हो रहा है आपके सर पे, कभी-कभी मन होता है कि मर जाऊं, ये ऐसी गलत चीज़ें, मतलब नेगेटिव चीज़ें आपके दिमाग में नेगेटिव थॉट आते हैं, तो आप लोगों को करना यही है जो मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। तो आप ये करें, सबसे पहले आप लोगों को माता काली के बीज मंत्र का जाप करना है, ठीक है, रात को 12 बजे सोने से पहले।
बीज मंत्र कौन सा है? बीज मंत्र भतेरे मैंने आपको बता रखे हैं, आप उनमें से किसी का भी कर सकते हैं, मंत्र एक ही होता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा पावरफुल माता काली के बीज मंत्र ही होते हैं और जो गुरु के दिए हुए मंत्र होते हैं वो भी पावरफुल होते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो आप सबसे पहले या तो ओम क्रीम कालिकाय नमः मंत्र का ही जाप करें, ये सबसे बेस्ट मंत्र है। इससे मैंने आपको कितनी बार बताया कि मेरे हर कार्य इसी मंत्र के ज़रिए हुए हैं। तो आप भी चाहते हैं अपने कार्य कराना तो ओम क्रीम कालिकाय नमः मंत्र का आपको एक लाइन बोलनी या तो फिर तीन लाइन बोलनी या फिर पांच लाइन बोलनी है, और वो भी रात को बारह बजे से सोने से पहले बोलना है आपको, यानी कि बारह बजे करेक्ट जैसी बारह बजेंगे तो आपको बोलनी स्टार्ट कर देनी है आंख बंद करके, फिर सो जाना है। बस ये उपाय करना है। और फिर आपको क्या करना है दोस्तों, मंगलवार के दिन सुबह सुबह आपको मंगलवार के दिन अपने हाथ से या तो आपको वो होती है काले उड़द की दाल, काले उड़द की दाल और उसके साथ साथ काले तिल, जैसे दस रुपए के काले तिल हो गए, बीस रुपए की दाल हो गई, और उसके साथ साथ दस रुपए की पीली सरसों, ये तीन चीज़ आपको पीपल के पेड़ पर रख कर आनी है, या फिर अपने ऊपर से सात बार उतार के उसको चौराहे पे रख दें, ठीक है। कर्जे से मुक्ति पानी है तो ये उपाय आपको करना ही होगा। अगर आप चाहते हैं कि हमारा कर्जा उतरे, हमने बहुत सारा कर्जा ले रखा है, वो उतरने का नाम नहीं ले रहा है, तो आप हमेशा के लिए कर्जे से मुक्त हो सकते हैं इस उपाय के ज़रिए और इस मंत्र के ज़रिए। बस तो आपको मंगलवार के दिन सुबह इस कार्य को करना है, जो उपाय मैंने आपको बताया है। और रात को मंगलवार वाले दिन बारह बजे आपको एक लाइन माता काली के मंत्र की बोलनी है, या फिर तीन लाइन बोल लेना, या फिर पांच बोल लेना, जितनी आपसे हो सके उतनी लाइन बोल लेना, पर बोलना ज़रूर, ठीक है। जब आप सुबह इस उपाय को करेंगे तो आपको इस मंत्र का भी रात को ही करना होगा। ऐसा मत करना कि आपने सुबह जो उपाय कर लिया फिर आप मंत्र करना भूल गए, ऐसे देखो आपको कोई फ़र्क नहीं मिलने वाला। मैं साफ सीधा आपको बता दूं, क्या फ़ायदा आपका टाइम वेस्ट हो ऐसी चीज़ों में, ठीक है। तो इसीलिए दोनों को याद करके आपको करना है, सुबह उपाय करना है और शाम को रात को आपको मंत्र करना है बारह बजे। तो ये जो महा उपाय मैंने आपको माता काली का बताया है, ये मेरी गुरु माँ का बताया हुआ उपाय है। मेरे ऊपर भी, मेरी फैमिली के ऊपर भी बहुत ज़्यादा कर्जा हो रखा था, जो कर्जा माता काली के इस उपाय के ज़रिए ही उतरा गया है और हमेशा के लिए हमें मुक्ति मिली। तो आप भी अगर चाहते हैं उधारी कर्जे से मुक्ति पाना, उधारी कर्जा मिनटों में उतरेगा आपका जब आप इस कार्य को करेंगे, यानी कि मिनटों में उतर जाएगा आपका उधारी कर्जा जब आप लोग इस उपाय को करेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को अच्छे से समझा दिया है। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आप सभी की मनोकामना पूरी।